स्रिपुरा सुर्थ तीन भाई थे बोले वावा से बर पालिए हम लोग मरेंगे नहीं बोले संभव नहीं कुछ और मांगो ब्रमा जी ने जिसको बनाया है जनम दिया है उसको मरने का बिवार पहले लिख दिया है तो क्या मांगे हम जब तक तीनों एक दिशा में नहीं आ जाएं तब तक कोई आयुद हमारा बद्ध न कर सके एक रहता था अगनेये कोण में दूसरा रहता था वायब्वे कोण में तीसरा रहता था इशान में तीनों आएंगे नहीं सामने तो मरेंगे कैसे तीनों मिलते ही नहीं थे एक किसी कोण में रहे नरीत्य में रहे अब दूसरा आगने में है केंद्रे में आये तो मरे वो तो तीसरा उदर है इसान में बैठा है एक वायब में है इसान वायब आमने सामने होगा तो वो कहा तो नरीत्य में बैठा है लो ऐसे कैसे मरेंगे ये मांगे जब तक तीनों समान बेवार में उपस्थित नहों तब तक मरे नहीं महल भी तीनों का भगवान ने कैसा बना के दे दिया लेकिन परमात्मा शिव और भगवान श्रिद अगुनाज्य विष्णु प्रभो ब्रह्मा जी हर जीव की आने जाने की रचना बनाये परंतु समझ में नहीं आता है पड़े लिखे लोग हमारे नोड़ा में कोई डियम साब थे बिहार के वो कूद के मरी गए नमे माले से काहे पत्नी से पट्टी नहीं थी तो किसकी पट्टी है सब लोग मरी जाएंगे कि इसे काम चली गए देखो समझ से जानते हो क्या है हम जिसके साथ रहते हैं बस उसी से हमारी नहीं पट्टी है लेकिन जिससे दूर रहते हैं उससे हमारी खूब पट्टी है साब कारण अरे बाई पट्टी नहीं है पटाना पड़ता है जगत में जीना है तो ये कला सिखिए पटना और पटाना पटना और पटाना जिसका नहीं जानते हैं उसका लगता है इनका बहुत बढ़िया है जब उनके घर तीन दिन रजाओ तो लगता है इनसे अच्छा तो हमरे वाला है रहे राम राम छोटी छोटी बातों का भीमान ले लेते हैं लोग पुछा ही नहीं बूझा ही नहीं बताया ही नहीं कितनी तरह की समस्या अब आप दर्शन करो सती जी ने योगागनी में बदन को क्यों प्रवेश कराया हन्यता का रड़ नहीं सती जी सोचती हैं कि शीव जी ने पहली बार समझाया था नमानी दूसरी बार समझाया था तब नमानी अब तीसरी बार करी देखा बहुझतन हर रहई नदच्च अब जाओंगी तो क्या कहूं इसलिए मेरी प्रार्थना है स्रेष्ट जिसको मानिये उसकी हर बात मानिये यह सूत्र है मेरे जीवल का जिसको स्रेष्ट मानो उसकी हर बात मानो केवल स्रेष्ट मानने से काम न चलेगा हर बात मानिये अब माई सोच रही है कि जाओंगी तो अब क्या कहूंगी इसलिए सब को डपट कमाई अस कही जोग अकीनित नुजारा भयम सकले मख़ार का संग में आये गणों ने यक्ड को बिदिवत बिदंस्क्या एक ने जाकर सूचना दिये वगवान शुने वीर्भद्र को बेजा तक्स की जरतन उड़ा दी पूसा की दाड़ी नोश्टी बेगुजी महराद जय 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 स्तोत्र पाट करके शांत कराए पिताम ब्रह्मा विश्नु शिवजी को बुलाए दक्षप्रजापती के सिर पर भकरे का गर्दन लगाया गया कैर्यक्य संपन्वा वुलियक्य नारायन भगवान की जीवन में संसकार के लिए कल्यान के लिए मंगल महुत्सव के लिए अनुष्ठान करना चाहिए आदर के लिए करना चाहिए किसी के निरादर के लिए कदाप नहीं